Hello guys, welcome back to my channel. आज हम UP के Brindaban Mathura घूमने आए हैं। हम आपको आज गिरी Govardhan के पूरे दर्शन कराएंगे। स्टार्टिंग में आपको Hariyana के बॉर्डर के कुछ गांव देखने को मिलेगा। मीडियम पैसे में आपको rajsthan बॉर्डर देकर आप जाएंगे। लास्ट में UP राज्य में आपको ये Govardhan का mandir देखने को मिलेगा। लोग पैदल भी जाते हैं, आप चाहे तो गाड़ी बुकिंग करके जा सकते हैं। देखिए अभी हम rajsthan में जा रहे हैं, इसके बाद UP आएगा। पूरी कहानी हम बताएंगे गिरी Govardhan के, प्लीज़ video में बने रहिए।
यहाँ से UP बॉर्डर शुरू हो गया।
Dwapar yug की कहानी। एक बार पूरे ब्रज में जोर शोर से तैयारी चल रही थी पूजा करने के लिए। तो भगवान krishna ने बाबा Nand से पूछे, बाबा आज किसके तैयारी चल रही, इतना जोर शोर से किसकी पूजा कर रहे हैं आप? वो बोले, हम हर साल एक बार भगवान Indra को पूजा करते हैं, उसके लिए हम आज तैयार कर रहे हैं। बोले, Indra को क्यों पूजा कर रहे हैं आप? उनके बाबा बोले, वो barish करते हैं जिसकी वजह से पानी हमको मिलता है, हम खेती बाड़ी करते हैं, जानवर को दाना मिलता है, चारा मिलता है, इसलिए हम उनको पूजा करते हैं। वो बोले, वो कभी आपके पास आए, आपकी समस्या का समाधान किए? बोले, ऐसा तो कभी नहीं हुआ। वो बोले, ऐसा कैसा राज है वो, वो कैसा राजा है, वो जो प्रजा का दुख का दूर नहीं करते, वो बड़े घमंडी है, उनको तो पूजा करना नहीं चाहिए, उससे तो अच्छा है कि आप गिरी Govardhan को पूजा करें। वो बोले, ये भी सही है, इस बार चलो गिरी Govardhan को पूजा करके देखते हैं। उसके बाद सारे गांव पूजा में जुट गया और सारे पूजा करने लगे। ये देख के भगवान जो Indra थे उनको बड़ा गुस्सा आया। बोले, ये छोटा बालक के बुद्धि से सब लोग मेरी पूजा छोड़ के एक पहाड़ को पूजा करें। ये देख के उनको गुस्सा आया और वो सात दिन सात रात जोर से barish करने लगे। यही वो जगह देखिए jatipura में, जहाँ भगवान krishna ने अपने उंगल में गिरी Govardhan को उठाए थे। सारा गांव पानी में डूब गया। जान बचाने के लिए सारे लोग आके krishna के पास पहुंच गए और krishna ने गिरी Govardhan को अपने उंगली में उठाकर सबके जान बचाए। जब Indra का सारे पानी खत्म हो गया, barish खत्म हो गया, लोग अपने काम पे चले गए, तब Indra का गुरूर टूट गया और आके वो krishna से बोला,
यहाँ से बड़ी परिक्रमा खत्म हो गई, यहाँ से छोटी परिक्रमा स्टार्ट है।
जिस Airabathasti के ऊपर बैठ के हम गुरूर दिखा रहे थे, हमारा गुरूर टूट गया, हमें माफ़ कर दीजिए, आप ही बड़े हैं, आज से आप ही की पूजा होगी। तब से जोर शोर से उधर ही पूजा होती है। यही देखिए वो जगह है जहाँ Hanuman ने बैठ के रेस्ट किए थे जब वो Gandhamardan parbat को लेकर जा रहे थे Bisalyakarani के लिए, इसलिए सब लोग इधर आके थोड़ा बैठते हैं। उसके बाद परिक्रमा को ख़त्म करते हैं। रखते हूँ, बाय बाय।